जहिन देगी आप में से बहुत से लड़कों ने जो चाइना बॉर्डर और इंडिया बॉर्डर वाला जो वीडियो था उस पर कमेंट किया कि सर मैप के मदद से आप हमको नेपाल बॉर्डर में जो डिस्प्यूट चल रहा है उसको समझा दीजे तो चलिए आज हम समझते हैं नेपाल के साथ क्या क्या चीज़ी हो रही है और सुगोली की संधिये उसके बारे में डीटेल से चर्चा करते हैं देगी बहू आपको इतना पता होगा है कि नेपाल जो है वो इंडिया के ऊपर में ये वाला जो कंट्री है ये नेपाल है ये जो है ये नेपाल है नेपाल हो गया था मुगलों के पतन के बाद नेपाल के गोरखा सासक बहुत ही योद्धा थे वो लोग बहुत ही वीर हो गये थे उन लोगों ने ये नेपाल की ये जो सीमा है इससे आगे निकल गये ये क्या किये नेपाल में इसके अलावे ये लोग सिक्किम को भी ये लोग कबजा क कर लिया फिर यह आगे बढ़के यह कुमायू ऊत्रेघ्ग कहन देते हैं इन दोनों को सत्लज नदी ँर यह ति तिस्ता नदी के बीच में इनकी क्या हो गई? सीमा बन गई, इतना लंबा इनका छेतर हो गया. इन बढ़ते सामराज को देखते हुए, ब्रिटीस अस, उस समय तो हम लोग स्वतंत थे नहीं, इंगलेंड का कबजा था हमारे उपर, तो जो ब्रिटीस अस थे सब इंगलेंड वाले, उन्होंने इसके साथ युद कर दिया. उस युद को कहते हैं एंगलो नेपाल वार, आंगलो नेपाल युद, ये युद चला 1814 से लेके 1816 के बीच में, इस युद में गोरखा बहुत बीरता से लड़े, लेकिन अंग्रेजों का हथियार अच्छा था, उनकी स्ट्रेटीजी अच्छी थी, अंतता अंग्रेजों की जीत हो गई, और 1816 में एक संधी साइन हुआ, उस संधी यानी समझाते का नाम था सुगौली की संधी, अब आपसे क्वेशन ये पूछ सकता है कि सुगौली की संधी कब साइन हुई थी, तो देखिए, सुगौली की संधी साइन हुई थी, 1815 में याद रखिएगा, और वो इंप्लूमेंट यानी कम उसको अमल में लाया गया, कबसे वो लागू हो गया, तो वो 1816 से, तो आप 1816 ही याद रखिएगा, क्योंकि उसी दिन से वो लागू हुआ था, एक क्वेशन और पुछता है, कि सुगौली कहां पे है, तो सुगौली बिहार के चमपारण में ह यहीं पे समझाता हुआ था, गोरखा और अंग्रेजों की बीच में, इस समझाते के तहट कुछ बाते कही गई थी, उसको समझे, इस समझाते के तहट कहा गया, कि गोरखा लोगों ने, जो गढ़वाल जीता है, वो अंग्रेजों को वापस करे, कुमायू वापस करे, तरा सिमा का नाम क्या है तो समझते हैं लो, आनली नेपAl युद्में जब नेपाल की पराजे हुई तो अंगरेजों ने नेपाल के लिए सीमा का नियधारण कर दिया, उन्हों ने कहा कि उत्तरा खंड में जो सारदा नदी है। इसी शारदा नदी type नेपाल के लोग काली या महाकाली कहते हैं, तो जो महाकाली नदी है, वो यहां से सीमा बनाएगी पस्चिम से, और इस तुसर में मेची नदी, मेची नदी वो नेपाल से ही निकलती है, नेपाल का लाश्ट नदी है मेची नदी, ये मेची नदी नेपाल से निकल कर बिहार के किसन गंजिस इदर पे जिला किसनगन किसनगं में महानंदा नदी से वर्तमान में मिल जाती तो यह इदर में महाकाली नदी बॉर्डली बॉर्डल वन गया इन्हीं के बीच में क्या हो इस सब के बारे में तो इतना समझें अब नेक्स स्लाइड में हम समझते हैं ध्यान से समझिएगा यह जो ट्रीटी थी ट्रीटी को अगर आप ध्यान से देखेंगे इस पर तो हम आपको समझा दिये थे इंडिया नेपाल के बीच में एंगलो नेपाल वार 1418-1416 के बीच गया था आप बले इसका स्कीन सोट ले सकते हैं पहले जो नेपाल था पहले का नेपाल की सीमा यहां पर क्या थी सतलज नदी और इधर में तिस्ता नदी लेकिन बाद में क्या कर दिया गया नेपाल की सीमा को यहां पर यह हो गया आपका नेपाल नेपाल में इधर बना दि होगे, तो समझे इसके बारे में, हालग इसका skinshot लेना चाहने तो ले सकते हैं नहीं तो आप एक notes बनाते चलिएगा, विवात का कारण क्या है, तो उत्तरा खंड से हम लोग को मानसरोवर यातरा की सुरुवात करानी थी, हम लोग को, तो मानसरोवर यातरा कैसे होगा तो ध्य सर्वार जाते थे यहां संकरजी का आश धानर के लासमां सर वcaust पर्वत पर महाकृ तो यहां हम लोग जाते थे जो तो भारत सरकारने स्चा कि क्यों नहीं लोग को Sou twenty UK रास्ते पहुंचा दें यहां यहाँ पर भी एक दर्रा है जिसका नाम है लेपुलेख दर्रा तो यहाँ से क्यों न पहुँचा दे आप कुछ देखें कि यहाँ से बहुत फायदा होगा दूरियां घट जाएगी इससे एक और फायदा क्या हो जाएगा कि हम चाइना से फ्यूचर में जब कभी यूद होता है तो हम यहाँ से सेना भी पहुचा सकते हैं क्योंकि चाइना का भरोसा करना बेकुफी होगी तो भारत सरकार ने यही सोचा कि भाई हम यहाँ सड़क बना देते हैं तो भारत सरकार में जितनी भी सीमा पर सड़के बनेंगी बॉर्डर पर वो बनाने के काम करता है Border Road Organization BRO Border Road Organization BRO यह सेना के अंडर में एक संस्ता है यही काम करती है यह क्या करेगी भी यह बॉर्डर पर सड़के बनेगी अब विवाद कैसे हो गया देखिए यहाँ पर काला पानी एक जगा का नाम है काला पानी तक सड़क थी उस सड़क को आगे बढ़ा कर लेपुलेख दर्रा तक लाया गया यह सड़क की लंबाई थी 80 किलोमीटर अब नेपाल कर दिया कि भाया आप यह जो सड़क बनाए है यह हमारे एरिया में है क्योंकि काला पानी और लेपुलेख दर्रा लेपुलेख यह तीनों देसों के सीमा पर है इधर में इंडिया इधर नेपाल इधर चाइना तो यह जो आप सड़क बनाए है यह सड़क गलत है यह Till बद्धेट अपाल कर आके हम सीवोली की संधीक को मानते हैं भारत कर आके हम भी उसी को मानते हैं फिर भीवाद का से हुआ समज़ी अधेant सरदेत कि इसको समझें नेपालं है मानके चलायीं नेपाल यह नेपाल हो गया और यहां पर उत्राखंड है इधर का area यह उत्राखंड में जो महाकाली नदी है उसकी तीन छो साखाएं है ध्यान से समझे आप नकसा को देखिए जिसको हम black color से किया है यह नेपाल है और यह जो red color से बना दिया है ये इंडिया का उत्राखंड राज्य है अब सुगोली की संधी कहा गया था कि ये जो ब्लू कलर की नदी आ रही है ये महाकाली नदी ये नेपाल और इंडिया का बॉर्डर बनाएगी दिक्कत इस बात किया है कि नदी का उदगम जो है वो तीन नदियों से मिलकर होता है एक इधर वाले का नाम है लिम्पया धूरा इधर जो है लिम्पया धूरा तो सबसे इधर वाला एरिया है लिम्पया धूरा इधर में हो गया काला पानी सबसे लास्ट में है लेपुलेक इंडिया कहता है कि जो महाकाली नदी शुरू हो रही है वो लेपुलेक से शुरू हो रही है कहां से शुरू हो रही है लेपुलेक से इसलिए लेपुलेक से जब ये शुरू हो रही है तो इधार का पूरा एरिया मेरा हो गया नेपाल क्या कर रहा है से शुरा कि जो महा काली नदी शुरू होती है वो लेपुलेक से नहीं शुरू होती है नेपाल कहता है कि यह लिम्पया धूरा से शुरू होती है लिम्पया धूरा से जब शुरू होती है तो यह बॉर्डर होना चाहिए यानि सारा का सारा जहमेला यह इसी एरिया के लिए यह हलका सा जो एरिया इसको हम दूसरे किसी कलर से कर देते हैं यह एरिया से विवाद है सारा विवाद इसी एरिया को लेकर हो रहा है अब आपको बता दें कि यह जो एरिया है इस एरिया पर पहले से कबजा इंडिया का है यह जो tri generation है तीनों का area इस पर अधिकार पहले से इंडिया का है तो नेपाल का रहा है कि भईया मेरा है आप खाली करिए नेपाल को यह गर्मी कहां से है भईया यतना जुनून जो कभी हमसे आँख मिला नहीं सकता था आज इतना बढ़के बोलने लगा समझे इसके बारे में तो यह समझ गये border road organization ने एक new सड़क बनाई थी कहां से काला पानी से लेपुलेक तक 80 km किसलिए मांसरोवर यात्रा पर जाने के लिए अब नेपाल ने एक नया नक्सा लगा दिया नेपाल ने अपने नय नक्सा में लिंपया धूरा को काला पानी और लेपुलेक यानि यह एरिया को अपने नक्सा में दिखा दिया कि यह पूरा एरिया नेपाल का है इसने अपने नक्सा में दिखा दिया इंडिया ने का भया हम यह नक्सा को नहीं मानते यह नक्सा गलत है उकाता कि नहीं है आप मानिये क्योंने यह सुगौली की संधी 1816 की बात है तो आप समझ उद गम से जमेला है कि कहां से माना जाता है या आप अब सब्स्वात समझें नेपाल ऐसा क्यों कर रहा है नेपाल में ऑब ही जो सरकार है वह सरकार है नेपाल कॉमुनिस्ट पार्टी की जैसे अपने भारत में बीज़ेपी की सरकार है उसी coun armate प्hl है चाइना की गोद में जाने के लिए तैयारी में इनको समझ नहीं आ रहा है कि चाइना इनको बरबाद करेगा चाइना किसी को भी अपने ट्राप में बिछा लेता है करजा देकर उनको फसा लेता है इतना करजा दे देता है और काट से जादे कि यह करजा चुका नहीं पाते कय से नेपाल, चाइना के कहने पर ये सारा विवाद खड़ा किया है और हद तब हो गया जब कल नेपाल के प्रायम इनीस्टर के पिषर मा ओली ने क्या कहा इंडिया इस्प्रेट कोरोना वाइरस इंग नपाल यानि भारत के लोग नेपाल में और भारत के लोग 貌र रहे हैं हद हो गया भाई हिंदुस्तान ने नेपाल को 2 लाख टेबलेट दिया था हाइडरोकसी क्लोर्वूर्ट्विन का दो लाख टेबलेट दिया था नेपाल को परसीटमल का और वो भी उससे पैसे नहीं गिया था गिफ्ट में दे दिया था कि आप हमारे पडोसी है और अमेरिका को हम लोग ने पैसे में बेचा था उस गिफ्ट का नतीजा यह है कि हम लोग कोरोना वायरस फैला रहे हैं और क्या बोला ही के पी सर्माओली ने कि इंडियान कोरोना इस मोर लिथल लिथल मतलब था खतरनाक मतलब इंडिया का अमेरिका इतली और चाइना के वहान माले कोरोना से जादे खतरना है आपका यह है कि पी सर्माओली इनको समझ में नहीं आ रहा है तो आप यह समझें ना कि लिंप्या धूरा का मेन वीज़ाद क्या है लिंपिया धूरा उत्तराखंड के पिथोड़ा गड़ जीला में आता है यह समझ में आगे आपको आप आगे समझाते हैं और क्या चीज़ है इसका स्कीन सोट लेना चाहिए तेक ले सकते हैं देखिए जो सड़क बनाए गया है वो सड़क बनाना जरूरी भी था हमारे जो सरद्धालू कैलासमान सरोवर यात्रा जाते हैं आप उनका इस्थिती देखिए कितने दुरगम इलाके में जाते हैं दुरगटना हो जाती है और भी आप देखिएगा इस एरिया में क्या हालत है सड़क का आप देखिए कितनी गहरी खाई है इतनी गहरी खाई में हम लोग यात्रा करनी पड़ती है यह मतलब जो कलासमान सरोवर की यात्रा पे जो सरद्धालू जाते हैं उन पे तो यह सड़क बनाना एक तरह से जरूरी भी तो था बॉर्डर रोड अर्गनाईजेशन ने पहार तोड़के सड़क बनाया देखिए इतना आसानी से सड़क नहीं बनते हैं यह पहार तोड़के सड़क बनाया और बनने के बाद नेपाल कर रहेगी भाईया यह एरिया हमारा है आप खाली कर दीजे तो थड़ा हम यह समझते हैं कि इंडिया को नेपाल के साथ क्या करना चाहिए हर चीज का एक conclusion होना चाहिए तो देखिए उसके बारे में देखिए पहला तो इस मुद्धे को हमें नॉर्मली डेलिगेट बेसिस पे कुटनीतिक तोर पे सुल्जा लेना चाहिए कुटनीतिक मतलब होता है बातचित करके अधिकारियों के दोरा इस मौमले को सुल्जा लेना चाहिए क्यों क्योंकि हम अपने दोस्त बदल सकते हैं पडोसी नहीं बदल सकते हैं दोस्त बाद में आते हैं पडोसी तो बगल में रहते हैं अगर हम अपने पडोसी से ही दोस्त के तरह बिवार रखेंगे तो ज़ादे अच्छा रहेगा तो इंडिया इसलिए नेपाल को समझाता है लेकिन ही समझ नहीं रहे हैं तो चलिए एक ठोम दिखाते हैं नेपाल के साथ इंडिया ने ट्रिलर दिखाया था 2015 में 2015 में मदेशिया भी बाद था इंडिया के कुछ मदेशिया जाती के लोग नेपाल में बसे हैं नेपाल उन लोग का ध्यान नहीं रख रहा था इंडिया ने भी क्या किया तो ध्यान से दिखेगा नेपाल का जो border share होता है इंडिया के साथ ये मैदानी छेतर है यहाँ ट्रक वगरा जा सकते हैं इस रास्ते से ट्रक वगरा जा सकते हैं लेकिन ये वाले एरिया पूरी तरह पहाड है और बड़े बड़े पहाड है माउंट एवरेस्ट भी उसी साइड में है बड़े बड़े तो चाइना से इधर आना बड़ा मुस्किल हो जाता है इसलिए चाइना हो गया या कोई भी हो गया वो अपना सामान अगर चाहते हैं कि नेपाल को बेचे तो वो नेपाल को बेचने के लिए वो सामान को चाइना से वो कलकत्ता बंदरगा पे उतार देते हैं और कलकत्ता ब प्रोफिट है उसको अगर कोई आलू आप नेपाल भेजते हैं इंडिया के रास्ते तो ट्रांस्पोर्ट को जोड़कर अगर खर्चा निकालिएगा तो एक किलो आलू अगर दस रुपया है तो नेपाल पहुंचते पहुंचते वह 10 रुपया कीलो का आलू 12 रुपया कीलो हो इसलिए नेपाल को भी सोचना चाहिए कि अगर भारत ने यहां से ब्लॉक कर दिया तो हालत खराब हो जाएगा तो नेपाल को भी सोचना चाहिए कि हम ये ट्राई जंग्षन जो है जिसे वो लिंप्यादूरा को मान रहा है हम लेपुलेख को छोड़ ही नहीं सकते हैं एकदम कनफर्म छोड़ नहीं सकते हैं और ये नरेंदर मोदी विठे हैं परधान मंतरी कस्मीर छोड़वे नहीं किये लोग कुदर थे पाकिस्टानी ये वो ती लेपुलेख छोड़ेंगे यह पर इनका भी दीन खराब चलवा है बिनास कालेन विपरीत बुद्धी आप समझदार हैं आप भी समझते हैं ये सब चीज़ों को बारे में तो ये टोटल ट्राई जंग्षन का विवाद था आप ह इवन हमको नेपाल के बारे में भी सोचना चाहिए हिंदुस्तान ने ऐसा कोई युद्ध नहीं जीता है जिसमें नेपाल के गोर्खा भाईयों का खुन नब भाह हो हमारे जनरल थे मानिक्सा बहुत ही बहादूर फील्ड मार्सल जनरल से भी उपर का पद होता है फील्ड म लगता है तो समझ जानाओ जूट बोल रहा है या तो वह गोर्खा सिपाई है बारत में गोर्खा सेनिक है तौर हमें यह देख़के चलना है कि नेपाल से अच्छा संबंध बना की रखें टाकि वहां से हमारे देश में गोर्खा सेनिक आ सकें बहुत ही योध्धा होते है जालेंगे नेपाल और भारत की इस रिष्टे को आई होप आप इसको समझ गया हूंगे नेक्स्ट हम आपको समझा देंगे कि टूर ऑन ड्यूटी क्या चीज है सेना में तीन साल कैसे जाना है फिर नेपाल से क्या साथ चाइना के साथ अभी जो नेया विवाद हो गया है वो क आपको भी अगर कहीं ऐसा लगता है कि कोई जरूरत मान देता आप भी महां जाईए हर काम छोड़के महां जाईए क्योंकि बार-बार अपने देश को सेवा करने का मौका आपको नहीं मिलेगा यही वोक्त है कि आप अपने कामों के बीच में से कुछ समय निकालके उनको भ बात समझे बाबू उस काम को भी हम छोड़ नहीं सकते हैं तो थोड़ा हम उधर बीजी थे इसलिए हम वीडियो नहीं बना पाए अब आ गया है आप वीडियो कंटीनिव रहेगा आई होप आप यह समझ गया होंगे नेक्स्ट वीडियो में हम फिर चाचा करेंगे अब सब आलोजी जो छोड़े थे और फिर पॉलिटी वगरा